आज मैं बना रही हूँ महाराष्ट्र की एक बहुत ही फेमस रेसिपी कच्चा चिवड़ा। तो यहाँ पर मैंने दो कप मुरमुरे लिए हुए, अच्छे कुरकुरे हैं ये, और यहाँ पर पतला वाला पोहा ले रही हूँ मैं, इससे भी बढ़िया टेस्ट आता है। चाहे तो आप मुरमुरे से भी बना सकते हो, लेकिन जो नागपुर विदर्भ में बनता है इस तरह से तो दोनों मिक्स करके बनाया जाता है। और अभी जैसे गर्मी है तो ये पोहा भी कुरकुरा है, नहीं तो अगर बारिश का मौसम है तो आप इसे थोड़ा सा भून सकते हो। तो अब इसे चटपटा बनाने के लिए थोड़े मसाले और चीज़ें डालेंगे। अब मैंने डाल दिए दो बड़े चम्मच भुने हुए चने, और मैं इसमें डाल रही हूँ भुने हुए मूंगफली दाने। चाहे तो आप कच्चे मूंगफली भी डाल सकते हैं, इसमें कच्ची मूंगफली डाली जाती है। और मैं इसमें डाल रही हूँ दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, इसे आप जितना चटपटा बनाना चाहते हो बना सकते हो। और मैं डाल रही हूँ एक चम्मच मिर्च पाउडर, साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच नमक, साथ ही डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। ये देखिए काफ़ी मैंने अच्छी तरह से बारीक कट किया हुआ प्याज को, तो मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हुए थे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक सेव। आप अपने मनपसंद कोई भी सेव डाल सकते हो या चिवड़ा डाल सकते हो चटपटा सा। तो थोड़ा अभी डालेंगे, थोड़ा बाद में डालेंगे गार्निशिंग के लिए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया, ये देखिए। और इसमें कच्चा तेल डाला जाता है मूंगफली का, तो मैं मूंगफली का तेल इसमें डाल रही हूँ। अगर आप जो तेल खाते हो सरसों के तेल के अलावा वो डाल सकते हो। तो दो बड़े चम्मच मैंने मूंगफली का तेल लिया, ये डाल देंगे। अब मैं इसमें नींबू निचोड़ूंगी, तो ये देखिए नींबू का रस डाल देंगे। आपको जितना चटपटा चाहिए, खट्टा चाहिए, उस हिसाब से आप नींबू का रस डाल सकते हो। और जैसे आम का सीज़न है तो आप बारीक काट के आम भी डाल सकते हो। मैंने इसमें अभी टमाटर नहीं डाला, ऊपर से मैं गार्निश करूँगी टमाटर का। तो ये देखिए नींबू का रस डाल दिया। आप सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। तो ये देखिए सारी चीज़ों को बढ़िया मिक्स करेंगे। और ये बहुत ही चटपटी सी रेसिपी है। जब आपको हल्की फुल्की भूख लगी हो या बारिश का मौसम हो तो इस तरह से चीज़ें बहुत ही अच्छे लगता है खाना। तो सारी चीज़ें बढ़िया मिक्स कर देंगे। ये देखिए जैसे हम मिक्स कर रहे हैं मुंह में पानी आ, आ रहा है, क्योंकि इसे खाना बहुत ही बढ़िया लगता है। ये बहुत ही चटपटी सी रेसिपी है। जब आपको हल्की फुल्की भूख लगी हो तो अब आप इसे बना के खा सकते हो। बारिश के मौसम में आप इसे बना के खाइए, मज़ा आ जाता है। जिस तरह से हम पकौड़े बना के खाते हैं तो इस तरह से इसे आप बना करके खा सकते हो। थोड़ी हेल्दी रेसिपी ही है, थोड़ा सा अगर बस तेल ना डालें तो आप इसे कभी भी बना करके खा सकते हो। इससे पेट भी भर जाता है और बढ़िया चटपटा स्वाद भी आता है। ये देखिए आप इसमें मनपसंद चीज़ें डाल सकते हो, जिसे ये बहुत ही चटपटा बनता है। ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स करते जा रहे हैं तो कितना बढ़िया कलर आ रहा है। तो ये देखिए सारी चीज़ें बढ़िया मिक्स हो चुकी है। तो हमारा ये चटपटा सा कच्चा चिवड़ा बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो मैं इसे सर्व करती हूँ। तो ये देखिए मैं एक बाउल में निकाल रही हूँ। ये देखिए, तो ये देखिए चटपटा सा कच्चा चिवड़ा बनके तैयार है खाने के लिए। तो आपने देखा इसे बनाना कितना आसान है और ये खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप भी इस आसान सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा।